साथियों क्लाइमेट चेंज का संकट आज पूरी मानोता का संकट बन गया है इसमें भी भारत लीड लेने की कोश्टिस कर रहा है ग्लोबल क्लाइमेट चेंज में हमारा कॉंट्रिबुशन न के बराबर है फिर भी भारत में हमने ग्रीन ट्रांजिशन को अपनी ग्रोथ का फ्यूल बनाया है आज सस्टेनेबिलिटी हमारी डेवलप्मेंट प्लानिंग के कोर में है आप हमारी पी एम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना को देख लें खेतों में सोलर पंप लगाने की स्कीम को देख लें हमारा इवी रिवलुशन हो या इथेनल ब्लैंडिंग प्रोग्रेम हो बड़े बड़े विंड एनर्जी फार्म हो या एलीडी लाइट्स आप हमारा कोई भी प्रोग्रेम कोई भी स्किम देख लीजिए सभी में ग्रीन फ्यूचर को लेकर ग्रीन जॉब्स को लेकर एक स्ट्रॉंग कमिट्मेंट ही पाएंगे साथियों स्टेविलिटी और स्टेविलिटी के साथ साथ भारत आज सॉल्यूशन्स पर भी फोकस कर रहा है बीते दसक में भारत ने ऐसे अनेक सॉल्यूशन्स पर काम किया है जो ग्लोबल चैलिजिस से निपटने के लिए जरूरी है इन्टरनेशनल सोलर एलायंस हो कोईलिशन पर डिजास्ट रेजिजन इस वराश्यक्शर हो इंड्या मिल इस एक पनामिक कोरिडॉर हो ग्लोबल बायोफ्य एलायंश हो जोग हो ऐरूवेज हो मिशन लाइफ हो मिशन मिलेट थो भारत की तरप से लिए गए सभी इनिशेटिव्स दुनिया की चुनोतियों के समाधान देने वाले हैं कि साथ्यों मुझे खुशी है कि भारत का बढ़ता सामर्थ दुनिया की बहतरी को सुनिश्चित कर सक रहा है भारत जितना आगे बढ़ेगा दुनिया को उतना ही फाइदा होगा